हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Financial With Gopi Krishna में आपका स्वागत है, जिसमें होती है म्यूचुअल फंड एवं अन्य फाइनेंशियल सेक्टर्स की बात आपके साथ हिंदी में। SIP Ek Bar Mein kitne Saal के लिए हम कर सकते हैं, एक सामान्य सा प्रश्न सबकी दिमाग में आता है, या हो सकता है कि ज़्यादातर लोगों को जानकारी ना हो। SIP करते समय एक वन टाइम फॉर्म भरना होता है, ओटीएम जिसको बोलते हैं, जिसके द्वारा आपका पैसा बैंक अकाउंट से डेबिट होता है। पहले तो SIP होती क्या है, इसके विषय में समझते हैं। SIP जैसा नाम ही है SIP, इसका फुल फॉर्म होता है सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान, यानी कि एक सिस्टम के तहत आपका पैसा जो है निवेश होता रहे कंटिन्यूअस, या आपके ना चाहते हुए आपके लिए पैसा क्रिएट होता रहे, पैसा वेल्थ क्रिएट होती रहे। इसमें आप जो है अमाउंट अपने आप डिसाइड करने के लिए स्वच्छंद हैं। कुछ एएमसी जो है सौ रुपये तक की भी SIP करती हैं। किस डेट में पैसा आपके अकाउंट से डेबिट हो, इसके लिए भी अब आपके पास पूरी स्वतंत्रता है। कितने, कौन सी तारीख लेनी है, इसके लिए भी आप स्वतंत्र हैं। कितने समय तक जाना है, इसके लिए अब रिस्ट्रिक्शंस हो चुका है। और किस म्यूचुअल फंड कंपनी में आपको किस फंड में पैसा लगाना है, ये आपके ऊपर निर्भर है। आप चाहे तो इसके लिए खुद सक्षम है, खुद कर लें, या किसी अच्छे वित्तीय सलाहकार की सहायता भी ले सकते हैं। किसी अच्छे वित्तीय सलाहकार की सहायता भी ले सकते हैं। देखिए, हमने एक बात बोली है कि कितने समय के लिए आप मैक्सिमम कर सकते हैं, ये अब आपके ऊपर नहीं निर्भर है कि आप चाहें कि हम 40 साल की SIP कर लें या 35 साल की, 31 साल की SIP कर लें, तो नहीं कर सकते हैं। आपकी SIP तो कंटिन्यू रहेगी, लेकिन सेबी ने जो सिक्योरिटी एक्सचेंज बोर्ड इंडिया है, इसने चेंजेस किया है जब ओटीएम मैक्सिमम जो है 30 साल के लिए ही रजिस्टर्ड किया जा सकता है, 30 साल से ज़्यादा के लिए रजिस्टर्ड नहीं किया जा सकता है। पहले क्या होता था कि हम लोग या जितने वित्तीय सलाहकार हैं हमारे जैसे, या जहां से भी आप निवेश करते थे उसमें लिख देते थे, एक कॉलम होता था अनटिल्ड कैंसिल्ड, कि जब तक SIP कैंसिल ना करें, ओटीएम कैंसिल ना करें, तब तक हमारी SIP कंटिन्यू चलती रहे। लेकिन अब इस पर रिस्ट्रिक्शंस लग चुका है। मैक्सिमम आप 30 साल के लिए SIP कर सकते हैं। आपको 35 साल चलाना है, जब 30 साल पूरे हो जाएंगे फिर आप अगले 5 साल के या 10 साल के लिए अपना ओटीएम फ्रेश आपको रजिस्टर्ड करना होगा। अच्छा, ओटीएम अगर एक बार रजिस्टर्ड हमने कर दिया मान लीजिए मेरा एचडीएफसी बैंक में अकाउंट है, आपका बैंक अकाउंट एचडीएफसी में है, आपने उसमें से रजिस्टर कर दिया कि मेरे इस अकाउंट से एचडीएफसी बैंक के इस अकाउंट से इतना पैसा इतनी तारीख को जमा होता रहे, और पाँच साल बाद लगा कि हमको अपनी SIP की डेट चेंज करनी चाहिए, तो क्या हो सकती? हाँ, ये चेंज कर सकते हैं, ये आपके ऊपर निर्भर है, आप जो चाहें जिस डेट में चाहें उसमें कर सकते हैं। दूसरा ये है कि आप अगर बैंक अकाउंट चेंज करना चाहते हैं कि अब हमारा एचडीएफसी के बजाय स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से SIP डेबिट हो, ये भी आप कर सकते हैं। अगर मान लीजिए किसी का एड्रेस चेंज हो गया, कोई आज के समय में बेंगलोर रह रहा है और 20 साल बाद या 15 साल बाद पता चला वो जो है मुंबई शिफ्ट हो गया, तो क्या इसमें एड्रेस का कोई फर्क पड़ेगा? एड्रेस अगर आप चाहें तो चेंज करा लें अपने फोलियो में, अगर ना चाहें तो ना चेंज कराएं, लेकिन अपनी म्यूचुअल फंड कंपनी के जिस फंड में आपका पैसा लगा है उस एएमसी को सूचित कर दें कि हमारे जितने भी स्टेटमेंट हैं वो हमारी मेल पे ही भेजे जाएं। हाँ, अगर आपने अपनी मेल भी चेंज कर लिए और अपने फोलियो में नहीं चेंज कराया है तब आपके सामने दिक्कत आ सकती है कि आपके स्टेटमेंट आपके पास मेल पे ना आए। तो इस तरह से जो है आप अपनी मेल और मोबाइल नंबर हमेशा जब भी चेंज हो तो इसको ज़रूर म्यूचुअल फंड कंपनी में चेंज कराते रहें, अपने बैंक में भी चेंज कराते रहें। ज़्यादातर लोगों में एक चीज़ देखने को मिल रही है कि पहले तो फ़ोन अपना चला रहे थे, मोबाइल, उसको बैंक में भी उन्होंने दे रखा है और म्यूचुअल फंड कंपनी में भी दे रखा है, कई जगह लगा रखा है, आधार पे भी उन्होंने अपडेट कर रखा उसी मोबाइल नंबर को। और अब क्या किया उन्होंने, अपना सिम चेंज कर दिया, यानी नंबर ही चेंज कर दिया और उसको ब्लॉक नहीं कराया। या सिम हमको बार बार चेंज करना चाहिए, तो इसका हमारे हिसाब से तो नहीं चेंज करना चाहिए। आप पोर्टेबिलिटी करा सकते हैं। आपके पास मान लीजिए बीएसएनएल का मोबाइल नंबर, मोबाइल है आज के समय में सिम है, आप चाहते हैं कि यहाँ की सर्विसेज मुझे अच्छी नहीं मिल रही, जियो में जाना है, तो उसी नंबर को, नंबर की पोर्टेबिलिटी करा लें। क्योंकि मान लीजिए आपने नहीं कराया, दूसरा नंबर ले लिया और इसको सरेंडर कर दिया, तो जो कंपनी है, जो टेलीकॉम कंपनी है, सर्विस प्रोवाइडर है, वो क्या करेगी, छः महीने साल भर बाद उस नंबर को दूसरे व्यक्ति को अलॉट कर देगी। और आपने अपने नंबर मान लीजिए करा लिया, फ़ोन ही चेंज, सिम चेंज कर लिया, और इन सारे नंबर को, कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल आईडी को जहाँ जहाँ पे लगाया था नहीं चेंज कराया, तो उसके सारे के सारे एसएमएस जिसको अलॉट है उसके पास पहुँचते रहेंगे। इस तरह से आपकी सीक्रेसी लीक होती रहेगी।
अगर जिन जिन लोगों ने अपना नंबर सरेंडर कर दिया है और अभी तक उसमें चेंजेस नहीं कराया है तो जहाँ जहाँ पे वो मोबाइल नंबर लगा है जा करके उसको ज़रूर चेंज करा लें, नहीं तो आपके सारे ओटीपी और जितनी चीज़ें हैं उसके पास जा रही हैं। तो पहली चीज़ जो मेन चीज़ थी कि हमारा डिस्कशन था कि हम SIP मैक्सिमम कितने साल के लिए एक बार में कर सकते हैं। आप मैक्सिमम तीस साल के लिए कर सकते हैं। तीस साल में तीन सौ साठ महीने हुए, थ्री सिक्सटी मंथ्स हुए। अगर आप चाहें कि हम थ्री सिक्सटी टू मंथ्स के लिए अपना ओटीएम रजिस्टर्ड कर लें तो नहीं होगा। इसके लिए आपको जब वो टाइम पूरा हो जाए दोबारा आप कर सकते हैं। हाँ, एक और चीज़ है कि मान लीजिए किसी ने दस साल SIP चलाने के बाद जब अपना बैंक अकाउंट चेंज करेंगे तो पहले वाली SIP को कैंसिल करेंगे, अभी जो नियम है, फिर दूसरे बैंक अकाउंट को ऐड करेंगे तो दूसरे वाले में मान लीजिए उस समय आपने तीस साल कर दिया तो दस साल ये और अगले तीस साल मिला करके टोटल चालीस साल आपके हो जाएंगे। इस तरह से जो है आप अपना निवेश बड़ी आसानी से कर सकते हैं। इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel Financial With Gopi Krishna को सब्सक्राइब नहीं किया, अवश्य सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आता रहे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।